नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचारी और दिल से स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे YouTube channel EH cooking पर। आज मैं लेकर आई हूं spring onion एंड पोटैटो की बहुत ही बेसिक एंड टेम्पटिंग एक सब्जी की रेसिपी जो फटाफट बन के रेडी हो जाता है, टाइम बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लेता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो विंटर का सीज़न है, मार्केट में हरे प्याज यानी spring onion काफ़ी अवेलेबल है और इससे आप कोई भी चीज़ बनाइए, चाहे पकौड़ा बनाइए, सब्जी बनाइए, खाने में जितना अच्छा लगता है दिखने में भी उतना ही अच्छा लगता है। तो spring onion को मैं पहले अच्छे से वॉश कर लूँगी और उसके बाद इसको हम कट कर लेंगे। और कटिंग करने के टाइम मैं एक चीज़ बता दूं, जो ग्रीन पार्ट है और जो वाइट पार्ट है ना, दोनों को अलग से काट के अलग से बर्तन में निकाल के रखिए, क्योंकि दोनों का इस्तेमाल हम एक साथ सब्जी में नहीं करेंगे, अलग-अलग टाइम में करेंगे, तो इसीलिए दोनों को अलग से निकाल के रखना बहुत ज़रूरी है। तो ग्रीन पार्ट और जो वाइट पार्ट है दोनों को मैं निकाल के रखी हूँ, अच्छे से वॉश भी कर चुकी हूँ। अभी हम चलेंगे आगे के प्रोसेस में। बहुत ही बेसिक सब्जी है, नॉर्मली हर घर में मॉर्निंग के टाइम चपाती या आलू की सब्ज़ी तो बनता ही बनता है। सेम प्रोसेस में वही आलू की सब्ज़ी अगर आप थोड़ा सा ट्विस्ट डाल के spring onion डाल के बनाते हो तो खाने में भी टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है और जो सब्ज़ी का टेक्सचर है वो भी बहुत अच्छा आता है। अभी पैन गरम करके उसमें मैं डाली हूँ रिफाइंड ऑयल एक बड़ा चम्मच भर के, और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए उसमें हम डाल देंगे जीरा और कटे हुए लहसुन। हल्का सा चटकने देंगे जीरा को और जो लहसुन का जो रॉनेस है वो हल्का सा डिसअपियर कर जाए, इसके लिए हम थर्टी फोर्टी सेकेंड्स के लिए लहसुन को भून लेंगे। और जैसे ही लहसुन भून जाएगा उसमें हम डाल देंगे कटे हुए पोटैटो। मैं पोटैटो को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के रखी थी, उसको मैं डाली हूँ, क्योंकि ऐसे करने से पोटैटो पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लेगा। हल्का सा चला लेंगे और ऊपर से डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक। नमक डालने से पोटैटो का जो पकने का प्रोसेस है वो और भी जल्द हो जाएगा, इसलिए ऊपर से मैं नमक डाल चुकी हूँ। अभी ढक्कन लगा के पोटैटो को सॉफ्ट होने के लिए छोड़ दूँगी। तीन से चार मिनट में आप देखेंगे ये जो पोटैटो है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक कुक्ड हो जाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ, पोटैटो को, आलू को आपको फुल फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है, जस्ट हाफ कुक्ड हो जाए आलू वही आपको चेक करना है, क्योंकि पोटैटो में जो भी कसर बाकी रहेगा आगे की प्रोसेस जो होगा उसमें ये कंप्लीट हो जाएगा। ये पोटैटो जैसे ही आधा पक जाएगा ऊपर से हम डाल देंगे spring onion के जो वाइट पार्ट है वो पार्ट। और ये जो वाइट पार्ट है ना, ये तो बहुत ही सॉफ्ट है, तो जस्ट एक मिनट के लिए आलू के साथ हम इसको भूनेंगे।
मॉर्निंग के टाइम बहुत बिजी शेड्यूल रहता है हर घर में और आलू की सब्ज़ी अक्सर हम बनाते हैं। तो वही आलू की सब्ज़ी जो है इसमें हम आप हरे प्याज डाल के बनाएंगे तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और ये फटाफट बन के रेडी भी हो जाता है। तो एक मिनट के करीब पोटैटो एंड जो वाइट पार्ट है उसको भूनने के बाद ऊपर से मैं डाल रही हूँ टोमेटो। टोमेटो आप नहीं भी डालो तो भी चलेगा, लेकिन टोमेटो डालने से क्या होता है ना, इसका जो लुक है वो भी अच्छा हो जाता है और एक टोमेटो का जो एक खटास है ना वो भी सब्जी में आ जाएगा, तो सब्जी जो है बहुत ही ज़्यादा चटपटी सी बन जाएगी। और आपके पास अगर टोमेटो अवेलेबल नहीं है तो एंड में आप थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। अभी मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट इसको कवर करके हम पकाएंगे ताकि टोमेटो हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा और टोमेटो से जो जूस निकलेगा ना उससे जो आलू है, आलू में जो कसर बाकी है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, आलू भी बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट बाद ढक्कन हटा के मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच डाल रही हूँ जीरा पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दूँगी और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक फिर से डाल दूँगी। नमक मैं पहले भी डाली थी तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए। अभी सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इसी प्रोसेस में एक बार आलू एंड spring onion की सब्जी पॉजिटिवली बनाइएगा, देखिएगा कि खाने में कितना अच्छा लगता है। तो आप देख सकते हो जो टोमेटो है बिल्कुल मशी टाइप हो चुका है। अभी इसको मैं स्पैचुला से हल्का सा और भी मैश कर दूंगी। बहुत ही क्विक मेड रेसिपी है, बहुत ही जल्द बन के रेडी हो जाता है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ऊपर से हमें डाल देना है जो ग्रीन पार्ट है spring onion का वो। और जो ग्रीन पार्ट है ना, ये डालने के बाद आपको बिल्कुल भी ज़्यादा वक्त नहीं लेना है सब्जी को बनाने में, क्योंकि ये जो ग्रीन पार्ट है ये बहुत ही सॉफ्ट है और इसको आप बहुत टाइम लेके आप भुनेंगे ना आलू के साथ तो इसका जो टेक्सचर है ख़राब हो जाएगा। तो जो ग्रीन पार्ट है इसका टेक्सचर को एज इट इज़ रखते हुए आपको सब्जी को कंप्लीट करना है बनाना। तो जैसे ही आलू बिल्कुल पक जाएगा ऊपर से हम ग्रीन पार्ट को डाल देंगे और जस्ट डेढ़ से दो मिनट के लिए आप इसको मीडियम टू हाई फ्लेम में लगातार भूनते रहिए। इसको बिल्कुल भी छोड़िए मत, इसको स्पैचुला से स्टीर करते जाइए, क्योंकि इसका जो ग्रीन पार्ट है ना इसका कलर एज इट इज़ रखते हुए आपको सब्जी को कंप्लीट करना है। तो दो से तीन मिनट हम इसको मिक्स कर देंगे और सब्जी बन के बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे मैं और एक चीज़ बता दूँ कि ऊपर से आप कोरिएंडर लीव्स, कसूरी मेथी कुछ भी नहीं डालिए, क्योंकि spring onion का जो फ्लेवर है वो बहुत ही डोमिनेटिंग रहता है, तो उसको रहने दीजिए, उसका फ्लेवर से ही ये जो सब्जी है खाने में और भी अच्छा लगेगा। ऊपर से कुछ भी नहीं डालिए, सब्जी को परोस दीजिए और देखिए बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो रेसिपी पसंद आने पर please do subscribe my channel, leave your valuable comments. Thank you very much. Stay safe, stay healthy. नमस्ते।